Dear students, welcome back. जैसा मैंने प्रॉमिस किया था कि बहुत जल्द सेकेंड पार्ट धर्म, DHAMMA एंड दंड का लेकर के मैं आऊंगा। उसी क्रम में यदि आप फॉलो कर रहे हैं, मैं ये मान के चल रहा हूं इसलिए मैंने इसे शुरुआत की। यदि आप फॉलो कर रहे हैं इस सीरीज को तो आपको पता है कि एक छोटा सा प्रयास है जो 4 ईयर अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम जो अभी से लॉन्च हुआ है, दिल्ली यूनिवर्सिटी ने ऑलरेडी लॉन्च कर दिया है, कई यूनिवर्सिटीज़ ने, जिसमें अब 4 साल की पढ़ाई होगी अंडर ग्रेजुएट की। उसके फर्स्ट सेमेस्टर के जो सिलेबस, अभी केवल फर्स्ट सेमेस्टर का ही पता है, और उसमें भी जो POLITICAL SCIENCE के सिलेबस में इंडियन पॉलिटिकल थॉट है उसको इस सीरीज में हम लोग चर्चा कर रहे हैं। फिर और भी हम लोग डिसिप्लिन स्पेसिफिक कोर पेपर लेंगे। आज जो है वो पार्ट 2, दो पार्ट में मैंने वीडियो बनाया था जो कॉन्सेप्ट धर्म का है, जिसको पाली में धम्म हो जाता है बुद्धिस्ट थॉट में, और दंड का जो कॉन्सेप्ट है उसको आज हम लोग चर्चा करेंगे। खास करके जो दंड का जो कॉन्सेप्ट है वो इस वीडियो का मेन थीम है। सो let us begin. यदि हम देखें कि कहाँ पे हम सिचुएटेड हैं तो ये आपका एक पेपर है डिसिप्लिन स्पेसिफिक कोर पेपर 2, उसका नाम है ideas and institutions in Indian political thought, of course ancient Indian political thought. उस आइडियाज में आज हम लोग पढ़ रहे हैं आइडिया ऑफ धर्म, धम्म एंड दंड यहाँ पे, और हम लोग बेसिकली आज दंड को देखने वाले हैं। यहां से मैं शुरुआत कर रहा हूं, ये मैंने फर्स्ट वीडियो में भी कहा था, इसको हम लोगों ने चर्चा किया धर्म को कैसे सिंबलाइज किया जाता है। अब यहाँ पे हम चर्चा कर रहे हैं दंड। देखिए, आप कई आपने पिक्चर्स में भी देखा होगा या एंशिएंट टाइम का कोई यदि इमेज उमेज नेट पे देखा हो तो आपने देखा होगा जो पुरोहित होता है वो जिस समय में कोरोनेशन होता है, राज्याभिषेक होता है राजा का, तो एक इस इस तरह का एक डंटा स्टिक जो है <clears throat> वो उसको कई जगह तो ये परंपरा है कि उसके सर पे ऐसे हल्का सा चोट भी करता है और फिर उसको जो है वो हाथ में देता है और ये मुकुट पहनाता है। ये क्या सिंबल है? ये जो स्टिक है ये सिंबल है राज्य की ताकत का, सत्ता की ताकत का। और वो ताकत कहां से आती है? वो लोगों से आती है जिसके ऊपर राजा शासन करता है, और उन लोगों ने उसको वो ताकत दी है। क्यों? ये ये जो दंड की जो ताकत है वो क्यों दी है? जिससे कि राज्य में शांति व्यवस्था कायम रह सके, जो वर्चुअस लोग हैं वो सही ढंग से रह पाए, जो क्रूएल हैं, क्रिमिनल हैं, उनको काबू में रखा जाए, उनकी उनको जो सताने ना दिया जाए, जो गरीब गुरुआ, मलजूम, मजलूम और जो लोग कमजोर हैं लेकिन अच्छे लोग हैं। ये बेसिकली इसका सिंबल है, सिंबलिज्म। यहाँ पे थोड़ा रुक करके यहीं पे हम लोग एक बेसिक कोर कॉन्सेप्ट जो मैं आपको बताना चाहता हूं दंड का, वो यहाँ पे ही समझ लीजिए।
देखिए, ये मान लीजिए धरती के किसी भूभाग में, <clears throat> ये मैं आपको पॉलिटिकल कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, पॉलिटिकल कम्युनिटी का एंड फोर्स का। यहाँ पे मान लीजिए 100 लोग, 150, 1 करोड़, 2 करोड़ जो भी लोग रहते हैं, ये जो है मान लीजिए इसमें कोई राज्य सत्ता नहीं है, कोई स्टेट नहीं है, कोई गवर्नमेंट नहीं है, तो क्या है, जैसे लॉक, हॉब्स, रूसो कहते हैं स्टेट ऑफ नेचर है, मतलब जहां पे कि आप बिना किसी कोई ऊपरी सत्ता के जो आपके झगड़ों का निपटारा कर सकता है उसके बगैर आप रहते हैं। तो अब क्या है, हर व्यक्ति जो है वो जज, जूरी, एग्जीक्यूशनर है। मान लीजिए ये, ये मजबूत है ये आदमी, तो ये सता, इस कमजोर को सताएगा, उसको मार देगा सपोज जान से, तो कोई कौन रक्षा करने वाला है? मान लीजिए ये थर्ड आदमी इसकी रक्षा के लिए आएगा, इन दोनों में झगड़ा होगा, फिर फोर्थ जुड़ेगा, तो ये जो war of all against all type की हो जाएगी, जिसको हमारे हिंदू थॉट में कहा गया मत्स्य न्याय। मत्स्य न्याय मतलब क्या है? लॉ ऑफ फिशेस। जब राज्य नहीं है, कोई राजा नहीं है, तो वहां मछली का कानून है, मत्स्य न्याय है। मतलब बड़ी मछली छोटी मछली को खा जाती है, कोई बचाने वाला नहीं होता है, एनार्की कह लीजिए आप उसको। इस मत्स्य न्याय को खत्म करने के लिए लोगों ने क्या किया, लोगों ने जैसे बहुत सारे थॉट हैं, सोशल कॉन्ट्रैक्ट की थॉट है कि सबने आपस में समझौता किया और अपनी जो शक्तियां हैं वो एक सॉवरेन पावर में डाल दिया, जिसको लेवाइथन कहा हॉब्स ने, लॉक ने कहा, उसको रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट कहा, कि अपनी जो थोड़ी थोड़ी सबकी जो पावर है वो एक आप सॉवरेन में कुछ समय के लिए डाल देते हो, उसको आप सरकार कहते हो, वो आपकी ही ताकत को पूरी जबकि विशाल हो जाती है उसको यूज करता है। और एक बार जब उस सॉवरेन को किसी भी तरीके से, जैसे हमारे पॉलिटिकल थॉट में हिंदू में है, मैथोलॉजिकल है कि लोग जो हैं ऋषि मुनि घबरा करके इस मत्स्य न्याय से बचने के लिए, अनार्की से बचने के लिए भगवान के पास जाते हैं, प्रजापति के पास जाते हैं और वहां से राजा की क्रिएशन होती है। चाहे वो दैवी हो, चाहे बुद्धिस्ट में उसी तरह सोशल कॉन्ट्रैक्ट माना जाता है। किसी भी तरीके से जब राज्य आता है सामने, पैदा होता है, उसका एक हेड होता है जो राजा कहलाए, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर कहलाए, चाहे प्रेसिडेंट कहलाए, कुछ भी कहलाए, तो उसके हाथ में ये सभी लोग अपनी जो थोड़ी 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 पावर है वो उसको दे देते हैं और उसको कहते हैं कि अब तुम जज, जूरी, एग्जीक्यूशनर हो, अब हम लोग नहीं हैं। यदि हमारे बीच में कोई झगड़ा होता है तो तुम उसमें न्याय करोगे। अब मत्स्य न्याय नहीं होगा, वो रूल ऑफ लॉ होगा, सही न्याय होगा। यही इस दंड को दर्शाता है। जब राजा अपने हाथ में वो दंड लेता है, मतलब ये एक स्टिक लेता है, तो ये सिंबल है कि मैंने अपने सारे प्रजाओं की जो छोटी-छोटी पावर है उसको मेरे में निहित है, और ये पावर मुझे इसलिए दी गई है कि मैं मत्स्य न्याय को खत्म करूं, जस्ट न्याय लाऊं, जो कमजोर हैं लेकिन वर्चुअस हैं उनको क्रूएल लेकिन मजबूत लोगों से बचाऊं, और समाज में, उस राज्य में शांति व्यवस्था हो कि लोग अपना लाइफ जो है अच्छे से लीड कर सके, व्यापार कर सके, सुख सुविधा का आनंद जो है, प्रॉपर्टी का आनंद उठा सके। This is the whole concept of danda. तो ये केवल एक सिंपल वर्ड नहीं है, दंड मतलब पनिशमेंट, सजा देना, ये सिंपल वर्ड नहीं है। इसके ये कनोटेशन है कि दंड जो है वो राज्य की उत्पत्ति को दर्शाता है, राज्य की सत्ता को दर्शाता है, वो राजा के उस पावर को दर्शाता है, सॉवरेन पावर को, जो जनता ने ही उसको अपने कण कण के पावर को उसमें समाहित कर दिया है। और ये ये भी दर्शाता है जो मैक्स वेबर ने कहा था कि इस टेरिटरी में जो सार्वभौम सत्ता है, सॉवरेन पावर है, स्टेट जिसको कहते हैं, उसको मोनोपोली ऑफ वायलेंस देता है ये दंड। मतलब समझिए, आप समझिए कि भारत में पूरे इतने बड़े भूभाग पे जो सेंट्रल गवर्नमेंट है और स्टेट गवर्नमेंट भी, उनको मोनोपोली ऑफ वायलेंस है। मतलब और कोई भी जो है लेजिटिमेट वे में वायलेंस करने का अधिकारी नहीं है सरकार को छोड़ करके। तो ये जो सरकार जो लेजिटिमेट वायलेंस कर सकती है, किसी पे डंडा चला सकती है, लाठी चार्ज को कहते हैं, आंसू गैस छोड़ सकती है, जेल में डाल सकती है, फांसी दे सकती है, ये जो वायलेंस करने का अधिकार है जो लेजिटिमेट है, वो दंड उसको निरूपित करता है। और वो क्यों दी जाती है? क्योंकि समाज में शांति व्यवस्था रहे, मत्स्य न्याय ना हो। This is the whole concept of danda. अब तो मैंने आपको एक तरह से सब बता दिया है, अब इसका केवल एग्जाम में लिखने के लिए जो नोट्स है वो डिस्कशन आगे होगी, द कॉन्सेप्ट ऑफ डंडा। जैसा मैंने बताया कि दंड को यदि एक वर्ड में कहे तो ये जस्ट पनिशमेंट है, ये पनिशमेंट सिंपल नहीं है। ये चेस्टाइजमेंट बोलते हैं इंग्लिश में, चेस्टाइजमेंट मतलब कि आप दंड देते हैं। लेकिन यहां पे दंड जो है वो दो उसमें बात है। एक तो जस्ट फोर्स मतलब लेजिटिमेट फोर्स होना चाहिए, यानी कि कोई गुंडा जो है वो दंड दे आपको, राज्य दंड दे जो कि कानून पर आधारित होता है, जो आ, हमारे ही ताकत से उसको दंड की ताकत मिलती है। और दूसरा जो पनिशमेंट है वो भी जस्ट हो, मतलब वो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ के अनुसार यदि आप गिल्टी हैं तो पनिशमेंट मिले, और उसका जो एम है वो है मेंटेन पीस ऑर्डर। सो यहाँ पे यदि देखें तो एक एग्जाम में आपको लिखना चाहिए कि ये दामा जो वर्ड है संस्कृत का कह लीजिए, उससे ये उद्भव हुआ है, इसका निकला है। उसका मतलब होता है टू रिस्ट्रेन। अब यहां समझिए टू रिस्ट्रेन मतलब किनको रिस्ट्रेन करना है, जो मिसकंडक्ट करते हैं उनको रोकने के लिए जो ताकत है वो दंड है। जो, जो आप देखिए, जो मैंने कहा ना कि एक स्टिक हाथ में जो है वो धारण करते हैं, इसीलिए राजा को एंशिएंट इंडियन पॉलिटी में दंड धर कहा गया है, जो दंड को धारण करता है, उस रिलीजियस स्टिक को जो धारण करता है। और ये जो है danda is considered as an essential attribute of royalty. आप जैसे राजा का मुकुट देखते हैं उसी तरह से उसके हाथ में जो दंड होना चाहिए वो दंड धारक है। और, और वो एक तरह का शासन का इकबाल है। मतलब शासन का इकबाल का मतलब ये होता है कि यदि शासन के पास दंड की ताकत है तभी वो शासन है। यहाँ पे रुक करके मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बताता हूँ। एक मेरा फ्रेंड जो है बीडीओ बना, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, और he was telling me a very interesting story कि एक बार कहीं पे कोई कोई कुछ हो गई, दुर्घटना हो गई, वहां पे लोगों ने रोड जाम कर दिया, कुछ कोई मर गया था, तो उसको हटाने के लिए बीडीओ साहब गए, उसके इलाके में आती थी, तो वो अपने कुछ ऑफिसर के साथ गए, तो वहां पे जनता, गांव वाले लोग हंगामा कर रहे थे कि सरकार जब आएगी, सरकार जब आएगी तब हम मेरी बात सुनेगी, तब हम लोग रोड जाम हटाएंगे। तो उसने कहा कि भाई, उसके ऑफिसर ने, छोटे ऑफिसर ने कहा कि बीडीओ साहब आ गए, यही तो सरकार है, और ऑफकोर्स सरकार वही होते हैं उस इलाके में। तो लोग कह रहे नहीं नहीं ये सरकार कहाँ है, सरकार कहाँ है, मतलब उनके मन में क्या थी समझिए। तब तक उधर से दरोगा जो है अपने पुलिस बल के साथ आए और लोग चिल्ला पड़े सरकार आ गई, सरकार आ गई। तो BDO was amused and he was telling me this story. वो ये बता रहे थे कि देखिए सरकार का मतलब इकबाल होता है, मतलब जिसके हाथ में डंडा है, डंडा है, बंदूक है, वो सरकार है। ये प्लेन क्लोथ में कलेक्टर हो चाहे वो कोई भी हो, वो सरकार नहीं होती। तो इसको आप समझिए कि दंड जो है कैसे सरकार को निरूपित करती है, कैसे सत्ता के इकबाल को निरूपित करती है, कैसे उस शासन को निरूपित करती है जिसमें लोगों का भरोसा होता है कि शांति व्यवस्था बनाएगी। इसके जो डिफरेंट मीनिंग कन्नोटेशन है वो जैसा मैंने आपको बताया कि रिलीजियस स्टिक है, एक तरह का धार्मिक जो है डंडा, मतलब हाथ में राजा के दिखता है, वो शासन को दिखाता है। चेस्टाइजमेंट है, पनिशमेंट, जिसको जस्ट पनिशमेंट कह लीजिए, जस्ट यूज ऑफ फोर्स है। ये स्टेट के कोअर्सिव पावर, कोअर्सिव पावर मतलब क्या होता है, जो दंड दे सकता है, उस पावर को दर्शाता है, फोर्स को दर्शाता है। ये मोनोपोली ऑफ वायलेंस को दिखाता है, लेजिटिमेट मोनोपोली ऑफ वायलेंस। ये स्टेट के विल को दर्शाता है कि स्टेट कुछ भी कर सकता है, यदि उसने ठान लिया ये करना है, नेशनलिज्म खत्म करना है तो करना है, तो इसको स्टेट का विल है। ये स्टेट का इकबाल या अथॉरिटी को दर्शाता है। यदि दंड नहीं है तो स्टेट की कोई अथॉरिटी नहीं है। ये डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस को दिखाता है। ये न्याय होते हुए, न्याय दंड से ही होता है, तभी तो न्याय है। आप पनिशमेंट देते हैं, न्याय में क्या होता है, जज में जो गिल्टी होता है उसको पनिशमेंट दिया जाता है। ये डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस है, ये न्याय है। मैं आपको नीति न्याय पढ़ाऊंगा, अमर्त्य सेन का कॉन्सेप्ट, उसमें ये रियलाइज जस्टिस है। जब मत्स्य न्याय को आप खत्म करते हैं तब जो न्याय आती है वो दंड निरूपित करता है। ये फाइनली एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ स्टेट है। ये राज का जो आप चला रहे हैं स्टेट क्राफ्ट को निरूपित करता है, क्योंकि ये राज्य और उसकी सत्ता और राजा कैसे या स्टेट कैसे शांति व्यवस्था बनाए रखता है, कैसे राज्य को मेंटेन करता है, वही तो है ये। और फाइनली ये साइंस ऑफ पॉलिटिक्स भी है, जो कि कौटिल्य कहते हैं। दंड नीति क्या है? Science of politics, state craft.
और ये मैंने आपको बता ही दिया कि ये रियलाइज जस्टिस है, प्रोफेसर सेन के वर्ड में कहें तो न्याय है, और ये मत्स्य न्याय को खत्म करने के लिए मैंने आपको पहले ही बता दिया कि anarchy, might is right, lawlessness, war of all against all in the state of nature, जब कोई राजसत्ता नहीं थी तो उसको खत्म करने के लिए मत्स्य न्याय को जो आप समझिए एक सिंबल है वो दंड है। दंड होने से वो खत्म होती है। दंड वो आग है समझ लीजिए जो कि एनार्की को जला देती है, खत्म कर देती है, भस्म कर देती है और शांति व्यवस्था लाती है। और यदि आप मैकियावेली को आप पढ़ेंगे आगे तो मैकियावेली कहते हैं कि देखिए दो ही कारण से आप जो है ना किसी की सत्ता को मानते हैं या किसी के बात को मानते हैं, किसी के ऑर्डर को मानते हैं, एक तो प्यार हो या डर हो। वो कहते हैं प्यार जो है वो सबसे पहले लोग डस्टबिन में फेंक देते हैं जब मौका मिलता है, लेकिन फियर को कोई जो हटा नहीं पाता है। तो ये जो दंड है वो फियर साइकोलॉजी पे चलता है। आपको डर है कि आपको दंड मिलेगा कोर्ट से या स्टेट से, पुलिस से, इसलिए आप सही रास्ते पे रहते हैं। तो एक तरह का ये है कि हमें जो है दंड जो है हमको सही रास्ते पर रखता है, हमको धर्म के रास्ते पर रखता है। हम धर्म से डिगते नहीं। आपको धर्म मैंने बताया जितने भी राइटियसनेस, मोरल ऑब्लिगेशन, क्योंकि हमें पनिशमेंट का डर है। पनिशमेंट या तो भगवान के द्वारा सिन है या यहाँ पे जीवन जीते हुए राज्य के द्वारा। एंड राजा जो है वो पनिशमेंट का मतलब सार्वभौम है, वो हाथ में उसके पनिशमेंट की ताकत है, और वो उसको वो ताकत इसलिए दी गई है कि जो जो ह्यूमन का जो नेचर है, जो उसकी बुराइयाँ हैं, कुटिलता है, लोगों पे वो दबाव डालता है, बुली करता है, लोगों को मारता है, सताता है, जिसमें फोर्स होता है, आपने देखा है माइट is right, जिसकी लाठी उसकी भैंस, जिसमें बल होता है वो गरीबों पे जुल्म करने लगता है, उसको रोकने के लिए और उसको रिस्ट्रेन करने के लिए, जिससे कि लोग जो है शांतिपूर्वक अपनी फुलफिल्ड लाइफ जी सके। दंड ही इन सबको पॉसिबल बनाता है। तो दंड एक तरह का राज सत्ता है जो इसेंशियल है एक शांतिपूर्वक जीवन के लिए, उसी को ये एक तरह से सिंबलाइज करता है ये वर्ड जो है। अब यदि हम देखें कि डिफरेंट जो टेक्स्ट हैं एंशिएंट इंडियन थॉट के या पॉलिटिकल थॉट के, वो दंड के बारे में क्या कहते हैं, या आप एग्जाम में लिख सकते हैं। जैसे मनु स्मृति, जिसको कि मानव धर्म शास्त्र भी कहते हैं, एक मैथोलॉजिकल ऑथर मनु इसको लिखते हुए माने जाते हैं, बहुत बहुत सालों में इसको कंपाइल किया गया, इसकी कोई ओरिजिनल मैन्युस्क्रिप्ट भी नहीं है, इसका जस्ट इंटरप्रिटेशन है। इसमें कहा गया है कि पनिशमेंट या दंड have been prescribed by the sages, ऋषि मुनि के द्वारा प्रिस्क्राइब किया गया, सो that जो सही आदमी है, righteousness may not be outraged and unrighteousness may not be cured, may be cured. मतलब जो वर्चुअस हैं उनको बचाया जा सके और जो वाइल हैं, जो जो क्रूएल हैं, जो दुष्ट हैं, विकेड हैं, उनको कंट्रोल किया जा सके।
Man is essentially low, vile and selfish. यहाँ पे मैकियावेली भी यही कहते हैं, कौटिल्य भी यही कहते हैं कि आदमी का नेचर जो है वो इसेंशियली बाय नेचर हम लोग जो हैं सेल्फिश होते हैं, सेल्फ सेंट्रस्ट, सेल्फ सेंटर्ड होते हैं, ईगोइस्ट होते हैं। हम लोग बेसिकली बहुत लो नेचर के हैं, लोभी, कामी, क्रोधी, इस टाइप का नेचर हमारा है। तो मानव का जो निगेटिव नेचर है उसको कैसे स्ट्रेट पाथ पे, धर्म के पाथ पे रखा जाए, उसी के लिए दंड का जो है निर्माण भगवान ने किया है। The whole world is rectified by danda, मतलब पूरी दुनिया जो है ना वो दंड से ही जो है सीधी होती है। और यहाँ तक कि गॉड और डेमी गॉड, राजा तो है ही दंड के भागी, यदि वो धर्म से गिरते हैं तो उनको भी दंड मिलता है। राजा को मार तक दिया गया है, वेना नाम के राजा को मारने की बात मनुस्मृति में की गई है। तो गॉड और डेमी गॉड पे भी जो है दंड लागू होता है, यदि वो भी कोई गलत काम करेंगे तो उस पे भी दंड की अथॉरिटी है। और इसके अलावा मनुस्मृति में दंड नायक नाम के एक अधिकारी का जिक्र मिलता है। इससे यह लगता है कि कोई एक officer in charge of administration होता होगा, जो जो देखता होगा कि लॉ एंड ऑर्डर बना रहे, उसको जो है हम दंड नायक, आज के डेट में आप एसपी कह सकते हैं, डीआईजी कह सकते हैं, पुलिस के, आर्मी भी कह सकते हैं। सो दंड नायक। कौटिल्य का अर्थशास्त्र वो भी एक बहुत ही समझिए एक तरह का हमारे इतिहास का कह लीजिए या हमारे पॉलिटिकल थॉट का एक स्तंभ है कौटिल्य का। वो भी कुछ बीसी में लिखा गया है, उसकी खोज बड़ी अजीब ढंग से हुई थी, वो एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। श्यामा शास्त्री नाम के एक ओरिएंटल मैसूर लाइब्रेरियन थे, मैसूर में ओरिएंटल लाइब्रेरियन, उन्होंने एक ढेर में से जो निकाला था और तब 1905 में इसकी खोज हुई थी, बाद में उसको अंग्रेजी में ट्रांसलेट, पहले संस्कृत अंग्रेजी में ट्रांसलेट किया गया। सो कौटिल्य के अर्थ शास्त्र को यदि हम देखें तो danda is an instrument for bringing people under control, maintain peace and order. वही वही बात जो बार बार मैं बोल रहा हूं। दंड जो है part of four fold policy of the state. Kautilya लिखते हैं कि स्टेट को कंफ्लिक्ट रिजॉल्व करने के लिए, कहीं भी, भी कोई गड़बड़ हो जाए तो उसको सुधारने के लिए चार उपाय होते हैं, सामा, दामा, दंड एंड भेद। उसमें से दंड आता है। सामा मतलब है कि आपको, आप उसको किसी तरह मना लो, मतलब जस्ट रिजोल्यूशन, बातचीत करके उसको सम्मान दे करके आप मना लो। दाम मतलब कि आप जो है चलो कुछ हर्जाना दे दो किसी को, कुछ जो फाइन हो गया वो हो गया, जिसको जो मिला उससे आप पैसे दे कर कर लो। उससे भी बात नहीं बने तब आपको जो है फिजिकल फोर्स यूज करना पड़ता है, और उससे भी यदि बात नहीं बने तो आपको जो है फूट डालो राज करो टाइप का भी स्टेट को करना पड़ता है, भेदा। तो सामा दामा डंडा भेदा।
पुराना जो है, पुराण जो है हमारी कथाएं हैं, उसी में आप जो सत्यनारायण भगवान की कथा हिंदू के घर घर में होती है, उसे पुराण की कथाएं हैं। तो पौराणिक कथाएं जो कि कहा जाता है कि कुछ एडीज में फोर्थ से लेकर एट्थ सेंचुरी एडी तक ब्राह्मणों ने उसको जो है एक तरह से रचा जिससे कि हिंदुइज्म फैल सके और जो जो लोग पढ़े लिखे नहीं हैं, जो वेद, उपनिषद, ब्राह्मण, आरण्यक ये सब नहीं पढ़ सकते हैं, वो भी पुराण की कथाओं को पढ़ करके जो है वो हिंदुइज्म को फॉलो कर पाए। <clears throat> तो उसमें लिखा हुआ है पनिशमेंट प्यूरिफाइज सिन, मतलब कि यदि आप पाप करते हो तो पनिशमेंट उसको जला देता है उस पाप को, मतलब एक तरह का एक प्रायश्चित है, पीनेस है, मतलब आपने यदि पाप किया है तो आपको जो है पनिशमेंट लेना चाहिए। इसी तरह से जैसे कि कड़वा दवाई जो है वो क्योर करता है, उसी तरह पनिशमेंट जो है गिल्ट को जला देता है और गिल्टी को ठीक करता है। शुक्र नीति जो है ये भी एक तरह का आप कह सकते हैं नीति शास्त्र है, जिस तरह से कि बहुत सारे नीति शास्त्र, याज्ञवल्क्य की नीति शास्त्र है, या इवन मनुस्मृति भी एक तरह का नीति शास्त्र, या सॉरी कौटिल्य का अर्थशास्त्र को भी आप एक तरह से नीति शास्त्र कह सकते हो। तो शुक्र नीति में ये लिखा हुआ है कि punishment as the great stay of virtue, मतलब आप समझिए कि वो लंगर है वर्चू का, यदि दंड है तो वर्चू है। पनिशमेंट यहां आएगा, punishment leads to the elimination of bad practice and social evil, same thing. Kamandaka जो है ये भी काफी इन्होंने लिखा है थॉट एंशिएंट इंडिया में, नीति के तौर पे उन्होंने लिखा है punishment is justified for meeting end of justice, तो न्याय के लिए पनिशमेंट, जस्ट पनिशमेंट जो है वो मस्ट है। याज्ञवल्क्य स्मृति जो मैंने बताया वो भी एक तरह का नीति है। Punishment should place the subject on right path, तो वही बार बार आता है कि आपको एक फियर है साइकोलॉजिकल, उसके चलते आप धर्म या अच्छाई के मार्ग पे बने रहते हो। गौतम कहते हैं creation of punishment was for checking the misconduct and wrong doer, मतलब ये जो है सेम थिंग, ये गौतम गौतम बुद्ध से आप मत कंफ्यूज कीजिएगा, ये ऋषि गौतम है, इन्होंने काफी कुछ लिखा है। तो मतलब हमको सच्चाई के रास्ते पे और मिसक्रिएंट को गलत काम करने से बचाने के लिए दंड का इंस्ट्रूमेंट है। यहाँ पे थोड़ा सा आप एग्जामिनेशन में ये भी लिख सकते हो कि केवल ये केवल समझिए कि एक थॉट नहीं है, जमीन पे भी इसको आप देख सकते हैं, मतलब कोई केवल मोरल एक तरह का या सिंबॉलिक इसका मायने नहीं था एंशिएंट टाइम में। जो जस्टिस एडमिनिस्टर किया जाता था, आपने दंड नायक का देखा, वो पांच तरह का मनुस्मृति, और बहुत आप इसमें बहुत कुछ पढ़ सकते हैं, लेकिन ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, जितना इसमें है उसको लिख सकते हैं कि मनुस्मृति में जो है चार टाइप के पनिशमेंट का जिक्र मिलता है। वाक दंड, मतलब कि आप डांटिए, एडमोनिशन।
धिक दंड मतलब कि सेंसुअर, धिक्कारिय, सेंसुअर अभी भी गवर्नमेंट में और जगह सजा दी जाती है, उसमें कहा जाता है कि आपने ये काम अच्छा नहीं किया, लिख करके आपको दिया जाता है कि आपको सेंसुअर किया जाता है, मतलब आपके इस काम को हम धिक्कारते हैं, तो वो भी एक तरह का छोटा सजा है। देन धन दंड है, मतलब सीधा पेनल्टी, आप इतना पैसा जमा करो, अभी भी दिया जाता है। और फाइनली जो है वो बध दंड है। बध दंड का मतलब ये नहीं होता कि सीधा मार ही दे, हाथ काट देना, पत्थर मारना, अंत में गला काट देना या फांसी देना, फिजिकल एंड कैपिटल पनिशमेंट इसमें लास्ट में आता है। ये भी माना जाता है कि ये दो सजा जो है वो केवल राजा को देने का अधिकार था, धन दंड और बध दंड। <clears throat> एंड ये भी कहा जाता है कि ये जो पनिशमेंट है उसका पर्पस था कि वो जो सोल ऑफ सिनर का, जो उसकी आत्मा काली हो गई है, उसके प्यूरिफिकेशन के लिए, ये ये पाप को हटाने के लिए था, पापी को हटाने के लिए नहीं। और ये रिट्रीब्यूशन या रिवेंज के तौर पे नहीं था। देखिए, एक रिट्रीब्यूटिव जस्टिस भी होती है, ये रेक्टिफिकेटरी जस्टिस था, मतलब कि ऐसा जस्टिस जिससे कि जो गिल्टी है, जो पापी है, वो सुधर जाए। उसका ये पर्पस नहीं था। और ये भी था, उसको रोकने का भी था कि आगे ना कर पाए। जैसे मान लीजिए हाथ काट दिया तो फिर चोरी नहीं कर पाएगा। ये एक तरह का सिंबल भी था, यदि आप, आपके हाथ कटे हुए हैं उस समय में तो लोग बोलेगा जरूर आपने कोई इस तरह का गलत काम किया होगा इसलिए आपके हाथ कटे हुए हैं। तो एक तरह का आप पे एक ठप्पा भी था। वैसे मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये सब अच्छी बात है, मैं कह रहा हूं, केवल बता रहा हूं कि इसके मायने क्या है। लेकिन ये किसी तरीके से रिट्रीब्यूशन नहीं लगता है। बहुत सारे जो समाज हैं उसमें रिट्रीब्यूटिव जस्टिस भी होती है, मतलब आंख का बदला आंख, तो बदला या रिवेंज हमारे हिंदू पॉलिटिकल थॉट में नहीं दिखता है। Punishment was based on following factors. किस बेसिस पे पनिशमेंट दिया जाता था? बहुत इलॉबरेट, बहुत बहुत जगह इलॉबरेट दिया गया है। मतलब मोटिव देखा जाता है, आज भी देखा जाता है कि भाई क्या मोटिव था ये क्राइम करने का, सर्कमस्टांसेस कैसा था, सर्कमस्टांशियल एविडेंस देखा जाता है। जो क्रिमिनल था उसकी कैपेसिटी क्या थी। यदि कमजोर आदमी जो है अपने जान के रक्षा के लिए किसी मजबूत को मार देता है तो वो एक अलग है, और एक मजबूत जो इतना मजबूत है कि वो मतलब माफी दे सकता था लेकिन उसने किया तो ज्यादा क्रुएल्टी मानी जाती है। और क्राइम कैसा था, जो ना जघन्य क्राइम, अब टुकड़ों टुकड़ों में काट करके आप मान लो फ्रीज में रख दोगे, सब सब जघन्य है, रेयरेस्ट ऑफ रेयर, मतलब जिसको सुन के उल्टी होने लगे, तो उस टाइप की क्राइम का नेचर भी जो है वो भी देखा जाता था। तो इन सब बेसिस पे जो है डिटर्मिनेशन किया जाता था कितना जस्टिस मिले, कितना पनिशमेंट मिलेगा, किस टाइप का मिलेगा। यहाँ पे ये भी हमें समझना चाहिए कि जो हमारा समाज था कास्ट बेस्ड था, स्टेटस, हायरार्की, कंसेंसस था, उसमें सेक्स के बेसिस पे, कास्ट के बेसिस पे, बहुत सारे बेसिस पे जो है वो फर्क था। और उसमें सभी के लिए एक रूल ऑफ लॉ नहीं था कि इस कानून के नजर में सभी बराबर नहीं है।
ब्राह्मणों के लिए सेम क्राइम होने पे अलग सजा थी और दलितों के लिए या कहिए शूद्रों के लिए अलग सजा थी। मतलब अधिकतर केसेस में देखा गया कि हायर कास्ट को कम सजा मिलती थी, लोअर कास्ट को सेम क्राइम के लिए ज्यादा सजा, सजा मिलती थी। यहाँ तक था कि ब्राह्मण को कैपिटल पनिशमेंट मिलता ही नहीं था, मतलब उनको कभी ब्रह्म वध का कोई प्रावधान ही नहीं था। कितना भी बड़ा किया उसको गांव से निकाल दिया जाता था, समाज से उसको बैनिश कर दिया, तड़ी पार कर दिया जाता था, लेकिन उनको मारा नहीं जाता था। तो इस टाइप की बातें दिखती है। फाइन भी जो है कम लगाया जाता था। ये कोई अच्छी बात नहीं है, रूल ऑफ लॉ नहीं था, ये बात आपको समझना चाहिए। उस तरह का कानून के अंदर में सभी बराबर नहीं थे। फिर भी बहुत सारे व्यवस्था थी, आ, कुछ क्राइम में बराबर भी थे और कुछ में ऐसा होता था कि हायर कास्ट को ज्यादा सजा भी मिलती थी। लेकिन ओवरऑल यदि हम देखें तो हायर कास्ट को कम सजा, लोअर कास्ट को ज्यादा सजा, जो ज्यादा स्ट्रांग है उसको कम सजा, मतलब मुंह देख के, जात देख के जो है सजा का प्रावधान था। इस ये हमें समझना चाहिए, वो उस तरह का नहीं था जैसा अभी मॉडर्न है। ये जो स्लाइड है, ये जो राजधर्म है, जो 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 महाभारता में सेज व्यास, ऋषि वेद व्यास ने जो लिखा है उससे मैंने ये लिया है। और वहां पे दंड नीति की बात जो है वो करते हैं, पितामह भीष्म करते हैं, वो मृत्यु संज्ञा पे हैं, और वहां पे वो युधिष्ठिर को राज का समझा रहे हैं कि राजा का धर्म क्या है, स्टेट क्राफ्ट क्या है। वहां पे दंड नीति के बारे में कहते हैं। बहुत सारी बातें उसमें ऐसी है जो अभी हमने आपको बताया, इसलिए आप इस स्लाइड को अच्छे से पढ़ लीजिएगा। मैं मोटी मोटी बात जो है आपको बता देता हूँ। जो दंड नीति है वो इटसेल्फ जो है वो साइंस ऑफ गवर्नेंस है, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ फोर्स है, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ स्टेट है, स्टेट क्राफ्ट है और साइंस ऑफ पॉलिटिक्स है। तो इसका बहुत व्यापक मीनिंग है कि आपको जो एक वायलेंस का जो मोनोपोली मिला है दंड के रूप में, आप उसका यूज कैसे करते हैं। यदि आप उसका यूज अपने स्टेट को चलाने में, मेंटेन करने में, उसको बचाने में और शांति व्यवस्था में करते हैं तो उसका जस्ट यूज है। यदि उसका अनजस्ट यूज करेंगे तो आप भस्म हो जाएंगे, क्योंकि ये एक ऐसी ताकत है कि इसका जैसे ही आपने गलत यूज किया आपकी सत्ता चली गई, ये ये माना जाता था। और इसका देख लीजिए, for providing equal justice to all member of the society, मतलब किसी में भेदभाव नहीं, for peace, progress and prosperity of the people, उसके लिए दंड का यूज कीजिए, वेलफेयर ऑफ द स्टेट के लिए यूज कीजिए, इफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, to protect the weaker from stronger one, यही बात बार बार हम लोग कह रहे हैं, जो वर्चुअस हैं लेकिन कमजोर हैं उनको जो मजबूत लेकिन वीकर से बचाने के लिए, to punish the offender and finally to keep everyone within the limits of dharma, सबको धर्म के पाथ पे रखने के लिए दंड का यूज होना चाहिए। सो दंड नीति इस चलते जो है भगवान के द्वारा राजा को दिया गया, तो यहां उसको डिवाइन सैंक्टिटी जो है दी जाती है।
It is only through dand that the king can manage the affairs of the state and can guide everyone to be on path of dharma. Same thing. Following Dand Niti to maintain peace, order and bring prosperity, happiness and welfare to the people is his highest duty. राजा को जो दंड दिया गया, दंड का जो वो अधिकार दिया गया, वो जो डंडा आपने देखा, मैंने जो सिंबल दिखाया, वो इसलिए दिया गया कि peace, order, tranquillity, harmony maintain करो सोसाइटी में, लोगों के वेलफेयर, प्रॉस्पेरिटी को उससे सुनिश्चित करो, यही तुम्हारी हाईएस्ट ड्यूटी है, उसको गलत यूज नहीं करना है। It is a mechanism to destroy evil as the sun destroy the darkness. जैसे कि सूरज की रोशनी अंधकार को खत्म कर देती है, जैसे एक कड़वी मेडिसिन जो है वो आपके बीमारी को क्योर करती है, उसी तरह दंड जो है वो पाप को, सिन को जो है वो डिस्ट्रॉय करता है। It if the dand niti is destroyed, essence of dharma will be destroyed. यदि दंड गया, धर्म गया, तो और फिर वो मत्स्य न्याय में बदल जाएगा, अनार्की में बदल जाएगा। Everything will be eclipsed by darkness, सब अंधेरा। जब सभी सोते हैं तो दंड जागता है। फियर ऑफ दंड जो है वो कभी सोता नहीं है और किसी को जो है वो उससे डिगने नहीं देता। कोई भी जो है कभी भी कोई अपराध करता है तो उसको डर है कि जो दंड है वो हमारे पीछे रहेगा। यही तो, यही तो इकबाल है। यदि ये है तो राजकाज बना रहेगा, नहीं तो फिर जंगल राज, एनार्की होगी। यदि शासन का इकबाल खत्म हो जाए कि हम क्राइम करेंगे और बच जाएंगे, तो फियर ऑफ दंड खत्म हो गया। तो दंड यदि ऐसा है तो वो रेगुलेट करता है behaviour of all in the society, उनको धर्म के पाथ पे रखता है। दंड मेंटेन धर्म, दंड ही जो है धर्म को बचाता है, जान लीजिए। On account of fear of dand कोई भी जो है सिनफुल एक्टिविटी में इन्वॉल्व नहीं होता है, इसलिए तो धर्म बच पाता है। तो धर्म का सबसे बड़ा रक्षक दंड है। दंड नीति जो है डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस को दर्शाता है, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस को दर्शाता है। मैंने बार बार कहा है ये पनिशमेंट है इविल को, रिवार्ड है राइटियस वर्चुअस को। It also denote relation of individual to state, कैसे जुड़ते हैं। इस एक इंडिविजुअल अपनी जो थोड़ी ताकत होती है वो स्टेट को दे देता है और उसके दंड को स्वीकार करता है, मतलब कि पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन को भी ये दर्शाता है दंड जो है। ये, ये भी दर्शाता है कि एक लोग दूसरे लोगों से कैसे जुड़ते हैं, वो भी दंड के माध्यम से जुड़ते हैं। यदि तुम मुझ पे कोई भी अत्याचार करोगे तो जो मैंने ताकत दी है स्टेट को या राजा को या सत्ता को, और सबने जो ताकत दी है उस ताकत तुम्हें रोकेगी मुझे मारने से। ये totality of social political economic relationship भी बताता है और कैसे स्टेट फंक्शन करता है, ये सबको जो है दर्शाता है दंड नीति। तो आप समझ सकते हैं कि कितना व्यापक इस वर्ड का कितना व्यापक रूप है। अपने आप में ये एक तरह का स्टेट क्राफ्ट है, ये राजकाज है, ये शासन व्यवस्था है, ये जस्टिस है, न्याय है।
अब तक जो है आपके पास में एनफ पॉइंट हो गया होगा कि आप फीचर ऑफ डंडा को कैसे लिखें, दंड को। लेकिन एग्जाम में फिर भी लिखना होता है, तो मैंने उसको मैं हर वीडियो में ऐसा करता हूं आपके लिखने के लिए कि इस तरह ये सब जो है दंड के हमें कैरेक्टरिस्टिक या फीचर्स दिखते हैं। दंड रिप्रेजेंट स्टेट का विल, इकबाल दिखाता है, उसकी अथॉरिटी को दिखाता है, उसके कोअर्सिव पावर को दिखाता है, लेजिटिमेट मोनोपोली ऑफ वायलेंस को दिखाता है, जो वेबर ने कहा था, याद रखिए। In a sense it denoted state sovereignty. ये एक तरह का स्टेट की सार्वभौम सत्ता को दिखाता है, उसके ऊपर कोई नहीं है, उसको सुपर दंड का पावर है। Only through the instrument of dand peace and order was maintain in society state. और तो कोई तरीका है नहीं, उसी दंड के चलते जो है सब लोग धर्म के रास्ते पे रहते हैं, जो सिन होता है उसको हटाया जाता है, उसको प्रायश्चित करवाया जाता है, जो पाप है उसको दूर किया जाता है, क्योर किया जाता है समाज से बुराइयों को। इसको जो है डिवाइन सैंक्टिटी दी गई है धर्मशास्त्रों में। ये कहा गया है कि प्रजापति जो चीफ गॉड है, क्रिएटर है यूनिवर्स का, उन्होंने यूनिवर्स भी क्रिएट किया और साथ में दंड को भी क्रिएट किया, जिससे कि यूनिवर्स में शांति रह सके, समाज में शांति व्यवस्था रह सके। जस्ट एप्लीकेशन यदि दंड का होता है, मतलब अनजस्ट नहीं, तो ये यूनिवर्सल पीस को गारंटी रखेगा, हार्मनी गारंटी रखेगा, हैप्पीनेस और राइटियसनेस। यदि अनजस्ट होगा तो सब जल के भस्म हो जाएगा, सबसे पहले राजा या राज भस्म हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। Dand is design to correct the human vices. जो जो नेचर ने ह्यूमन को जो बुरा बनाया है, जो अधिकतर फिलोसफर मानते हैं, मैकियावेली से लेके कौटिल्य से लेके सब मानते हैं, उसको ठीक रखने के लिए, उसको सही रास्ते पे रखने के लिए, और यदि पाप हो गया है तो उसको प्यूरिफाई करने के लिए, प्रायश्चित के लिए, और समाज को जो है एक इविल से बचाने के लिए और सोशल ऑर्डर मेंटेन करने के लिए दंड भगवान ने बनाया है और राजा को दिया है। मतलब दैवी यदि माने या नहीं तो लोगों ने जो है अपने अपने पावर को, सोशल कॉन्ट्रैक्ट को यदि माने तो सत्ता में निहित किया है। दंड बचाता भी है और शासन भी करता है, बचाता भी है, शासन भी करता है। It protects and governs. Dand saves DHARMA, हम लोगों ने देखा धर्म को जो है बचाता है। ये इसी यदि यदि दंड है तभी आप धन उपार्जन कर सकते हैं, नहीं तो क्या आपका कोई लूट के ले जाएगा। तभी आप उस धन को यूज कर सकते हैं, नहीं तो बताइए कोई यदि अच्छा ड्रेस पहन के निकले, अच्छा जूता पहन के निकले, तो क्यों जिसके पैर में जूता नहीं, जिसके हाथ में, जिसके शरीर पे कपड़े नहीं, क्यों उसको ना लूट ले यदि वो मजबूत है तो। यदि नहीं है दंड तो आप कुछ नहीं कर सकते, आप इंजॉय नहीं कर सकते। आप शादी में करोड़ रुपए खर्च करते हैं, सब सपोज कीजिए कि जिन जो गरीब लोग देख रहे हैं उसको, यदि वो आपके ऊपर अटैक कर दें इसलिए क्योंकि आप क्यों कर रहे हो, मेरे पास तो नहीं कर रहे हो, तो आपको कौन बचाता है? आपको दंड ही तो बचाता है कि आप अपने धन को फ्लॉट कर सकते हैं, आप इतना खर्च कर सकते हैं।
क्यों लोग बर्दाश्त करते हैं? क्योंकि शासन है, इकबाल है, वो दंड है। तो आप जो है धर्म उपार्जन कर सकते हैं, उसका उपयोग कर सकते हैं, आप इंजॉय कर सकते हैं, आप फैमिली लाइफ लीड कर सकते हैं। नहीं तो कोई किसी को लेकर के कोई मार काट, दंगा फसाद, आपके परिवार के लोगों को मार दे, कोई भगा दे, कोई किडनैप कर ले, तो क्या है? तो आपको ये दंड ही जो है, इकबाल जो है, शासन है, जस्ट पनिशमेंट है, फोर्स है, स्टेट का अथॉरिटी है, वही दंड को निरूपित करता है। तो अर्थ, काम, इन सब का जो आप इंजॉयमेंट करते हैं और धर्म यदि रक्षा होता है, सब दंड से होता है। So dand acted as a guide for all and help man in choosing between right and wrong. आपको जो है सही गलत क्या है, ये आपको दंड का ही जो फियर है वो आपको हमेशा सही के रास्ते पर ले आता है, गलत के रास्ते से आप बचते हो। It represent science of politics, statecraft, administration and maintenance of state. State यहां मैंने लिख दिया स्टेट, तो आप समझ सकते हो, ये मैंने कई बार कहा है, आप जस्ट आपके लिए दंड, इसीलिए धर्म की आत्मा कहा गया है दंड को, क्योंकि धर्म को वही रक्षा करता है। एक तरह से यही धर्म है, दंड इटसेल्फ धर्म है, क्योंकि वो आपको धर्म के रास्ते पे रखता है। धर्म क्या है? आपको डर लगता है कि यदि आप करोगे तो वो सिन है, पाप है। लोग कहते हैं मेरा धर्म भ्रष्ट हो जाएगा, हमको इस दुनिया में क्या अगली दुनिया में उसका नतीजा भुगतना पड़ेगा, तो वो दंड ही तो बोल रहा होता है। So DHARMA was really just justly applied danda. यदि दंड को जस्ट अप्लाई किया जाए तो धर्म है, वही राजधर्म है। Only just and virtuous king can wield danda. लेकिन जो किंग न्यायपूर्ण है, जो जस्ट है, ऑनेस्ट है, वर्चुअस है, वही राजा, वही जो शासक, वही रूलर दंड का जो है धारण कर सकता है। यदि वो डिसऑनेस्ट है, डिस्पॉट है, तो सबसे पहले दंड उसी को जलाएगा, तब जो है वो सत्ता को जलाएगा और राज को जलाएगा और अनार्की लाएगा। तो ये ये ध्यान रखना चाहिए कि ये बहुत बड़ी ताकत भी है, लेकिन उसी के साथ बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है। यदि आपको दंड का एक अधिकार मिलता है तो आपके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी आती है कि आप उसका न्यायपूर्वक यूज करें, अन्यायपूर्वक नहीं। नहीं तो सबसे पहले आप ही जलेंगे। अब फाइनली डियर स्टूडेंट, यदि हम लोग धर्म और दंड को देखें, ये भी एग्जामिनेशन में लिखने में आपको बहुत हेल्प करेगा। एक टेबुलर फॉर्म में मैंने दिया है, let us सी। यदि हम मायने देखें तो अब क्या इसको मैं तो इतनी बार आपको बता दिया, लेकिन चलिए फिर भी एक बार समरी करते हुए कि धर्म का मीनिंग जो है बहुत सारे हैं। राइटियसनेस है, मतलब सही रास्ता क्या है, सही मनसा वाचा कर्मना, क्या right thought, right deed, right action, moral obligation को दर्शाता है, हमारे ड्यूटी को दर्शाता है। जस्ट थॉट एंड एक्शन मैंने बता दिया। यूनिवर्सल मोरल प्रिंसिपल को बताता है, जो इमैनुअल कांत ने भी इसको कैटेगोरिकल इंपेरेटिव कहा था, आप आगे पढ़ेंगे। यूनिवर्सल मोरल प्रिंसिपल, झूठ नहीं बोलना चाहिए, बुराई नहीं करनी चाहिए, किसी की हत्या नहीं करनी चाहिए, मतलब ये सारी जो जो हम लोग जिसको बेसिक कहते हैं कि इसके बगैर जीवन नहीं चल सकता है। कॉस्मिक फोर्स है जो पूरे यूनिवर्स को अपने जगह पे रखता है, समाज को जो है एक ऑर्डर देता है। Property held by any entity, गुण है, पत्थर का गुण, पानी का गुण, साधु का गुण, बिच्छू का गुण, घी का गुण, तेल का गुण, ये जितनी भी गुण है, मान लीजिए तेल में फिसलन होती है, कल को यदि आप तेल को छुए खुरखुरा लगे तो उसने अपना धर्म छोड़ दिया, ये समझिए। कोड ऑफ कंडक्ट और वे ऑफ लाइफ है, वर्चुअस लाइफ कैसे जिए इसका एक तरीका है धर्म। और स्पिरिचुअलिटी तो है ही, मतलब स्पिरिचुअलिटी मतलब एक इंडिविजुअल जो ट्रांसडेंटल, जिसको हम नहीं देखते हैं लेकिन हमको लगता है हम कहाँ से आए हैं, क्यों आए हैं, उस फोर्स से जो हमारा नाता है, स्पिरिचुअल नाता कह लीजिए, वो उसको भी दर्शाता है। और मॉडर्न वे में इसको जो है ट्रांसलेट रिलीजन के रूप में किया जाता है, जहां पे कि बहुत विवाद है कि क्या ये रिलीजन है, क्योंकि रिलीजन एक पंथ होता है जिसमें एक पैगंबर होता है, एक, एक गॉड होता है, एक किताब होती है और एकदम फिक्स्ड रूल रेगुलेशन होता है रिचुअल का। वैसा हिंदू सनातन धर्म में है नहीं। और यहीं पे जो है हमारी सेकुलरिज्म जो है वो अन्य सेकुलरिज्म से अलग होनी चाहिए। और चूंकि हमने वेस्टर्न सेकुलरिज्म अपनाया, धर्म को हम लोगों ने रिलीजन मान लिया, इसके चलते बहुत कंफ्यूजन इंडिया में अभी भी है और ये मैटर सेटल्ड ही नहीं है कि इंडिया को कैसा सेकुलरिज्म अपनाना चाहिए। ये मैंने आपको डिस्कस किया है, लेकिन फिर भी इसको रिलीजन कई लोग कहते हैं। दंड जो है अभी हम लोगों ने देखा कि ये चेस्टाइजमेंट है, डिसिप्लिन है, पनिशमेंट जिसको कह सकते हैं chastisement, coercive power of state है, स्टेट के विल इकबाल को दर्शाता है, उसके अथॉरिटी सत्ता को दर्शाता है, ये सार्वभौमिकता को दर्शाता है, ये न्याय को दर्शाता है, ये administration of state, state craft, science of politics, इन सबको दर्शाता है दंड। इंटर रिलेशनशिप देखें तो दंड जो है एक तरह का एक मीडियम है, मीन्स है, साधन है, और धर्म जो है एंड गोल है। लाइफ का गोल तो एंड ही है, सॉरी धर्म ही है। धर्म को पालन करना, क्योंकि उसी से हमें जो है मोक्ष मिलता है, लेकिन उसका जो साधन है, जो उसका तरीका है और जो आपको हेल्प करता है धर्म को रखने में, धर्म के रास्ते पे, वो दंड है। उस तरीके से देखें तो दंड जो है वो आत्मा है धर्म का, और धर्म जो है वो दंड के द्वारा ही प्रोटेक्टेड होता है। यह मैंने आपको बताया दोनों का रिलेशन। डोमेन देखिए तो धर्म जो है वो स्पिरिचुअल रियल्म में आता है, उसकी दुनिया स्पिरिचुअलिटी की दुनिया है, वो दीनदारी की दुनिया है, वो वो भक्ति की दुनिया है, वो ट्रांसेंडेंटल वर्ल्ड से नाते का दुनिया है। ऑफ कोर्स इस, इस लाइफ में भी धर्म के रास्ते चलते हैं, लेकिन वो स्पिरिचुअलिटी है। जबकि दंड जो है वो राजकाज से संबंधित है, टेम्पोरल सॉवरेंटी को दर्शाता है। ये स्पिरिचुअल सॉवरेंटी, ये टेम्पोरल सॉवरेंटी, ये दुनियादारी को दर्शाता है। अना जिसको हम कहते हैं ऑथोरिटी बुद्धिज्म में, उसको दर्शाता है। तो धर्म जो है वो स्पिरिचुअल दुनिया, और ये दुनिया जो है दुनियादारी की दुनिया, ये दीनदारी की दुनिया। इसको जो कौन मतलब इंटरप्रेट करता है कि धर्म क्या है, तो ब्राह्मण और प्रिस्टली क्लास जो है, जो पुजारी क्लास या ब्राह्मण क्लास, वो बताता है कि ये धर्म है, ये अधर्म है। जबकि दंड का निरूपण जो है क्षत्रिय या रूलिंग क्लास को दिया गया, उसको बताया गया कि तुम पनिशमेंट दोगे, तुम जस्टिस करोगे। दोनों में फर्क देखिए। स्टेट क्राफ्ट में रोल क्या है, धर्म जो है वो सुप्रीम है, वो सुपर सुपर सॉवरेन है, इवन टेम्पोरल सॉवरेन से ऊपर है एंशिएंट इंडियन पॉलिटिकल थॉट में। किंग स्टेट को भी जो है धर्म को मेंटेन करना है, अपना भी धर्म राजधर्म, और जो लोगों में भी धर्म का पालन करवाना है, इवन कि वर्णा आश्रम धर्मा का भी पालन करवाना है। जबकि दंड जो है ये टेम्पोरल सॉवरेंटी को दर्शाता है, ये एडमिनिस्ट्रेशन को दर्शाता है, स्टेट क्राफ्ट को दर्शाता है। स्टेट को क्रिएट ही किया गया था यूज दंड का करने के लिए जस्ट रूप में, जिससे कि शांति व्यवस्था रहे, मत्स्य न्याय खत्म हुई, मैंने आपको पहले ही बताया। नेचर देखेंगे तो धर्म जो है ज्यादा थियोलॉजिकल है, ज्यादा ट्रांसडेंटल है, ज्यादा डिवाइन है, मतलब ये सब बहुत ज्यादा समझिए धार्मिक, जिसको हम बोलते हैं ना, यूज हम फिर धर्म को धार्मिक कर रहे हैं, लेकिन थियोलॉजिकल है ज्यादा, जो है वो ट्रांसडेंटल मोरल उससे आती है। जबकि दंड जो है ज्यादा प्रैक्टिकल दिस वर्ल्ड ही है। यहाँ पे आपको दंड मिलेगा, आप, आपको पकड़ के जेल में डाला जाएगा, आपको जो है दंड दिया जाएगा, आपको दिखता है। धर्म जो है वो एक अदृश्य ट्रांसडेंटल शक्ति के रूप में, यूनिवर्सल मोरल लॉ के रूप में दिखती है, जिसको कि आपको पालन करना है। इसको मतलब कि इसको फील करना और इसको देखना कि धर्म दिख रहा है, ये बहुत डिफिकल्ट है, जबकि दंड दिखता है। आपको यदि पुलिस दिख रहा है, आर्मी दिख रहा है, जज दिख रहे हैं, कोर्ट दिख रहा है, जेल दिख रहा है, ट्रैफिक लाइट दिख रही है, तो आपको दंड दिखता है, रोड पे दिखता है, हर जगह दिखता है, शासन का इकबाल आपको दिखता है। लेकिन धर्म जो है वो अदृश्य रूप शक्ति के रूप में दिखती है। यदि हम साइकोलॉजिकल बेसिस देखें तो दोनों का फियर है, जान लीजिए साइकोलॉजिकल फियर है। धर्म जो है, यदि हम धर्म को ब्रेक करेंगे तो पाप है और वो गॉड या नेचर हमको पनिश करेगा। बुद्धिज्म में नेचर, हिंदुइज्म में गॉड। दंड में भी फियर ही है, डर है, लेकिन यहाँ पे सीधा फोर्स ऑफ स्टेट, हमको कोई गॉड वॉड नहीं। सबसे पहले तो पुलिस पकड़ेगी और जेल में डालेगी और मारेगी और कोर्ट हमें जो है हमें सजा देगा। तो यहाँ पे जो फियर बहुत प्रैक्टिकल है, यहाँ फियर जो है अगेन वो जो है theological, religious, spiritual and transcendental है। तो ये नाता है धर्म और दंड के बीच में। अब डियर स्टूडेंट, यदि हम देखेंगे कुछ क्वेश्चन जो इससे आ सकते हैं, ये दोनों पार्ट वन पार्ट बी से, क्योंकि मैं हमेशा आपको बताता रहता हूं कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपको सोचना चाहिए। तो इस पे जो मैंने क्वेश्चन बनाए हैं, मुझे आशा है कि टीचर्स भी इसका हेल्प ले सकते हैं, जो प्रोफेसर जो क्वेश्चन सेट करेंगे। फर्स्ट है discuss the different meanings and ideas conveyed by DHARMA in ancient Indian political thought. ये एकदम बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है कि धर्म के क्या-क्या डिफरेंट मीनिंग आइडियाज धर्म नाम के वर्ड से जो है कन्वे होते हैं। आपको मैंने पूरा बताया है। Explain the meaning and ideas conveyed by Dhamma in Buddhist political thought. ये दोनों एकदम एक जैसे क्वेश्चन है, वो उसको भी मैंने आपको पूरा बताया है। 6-7 इसके मीनिंग हैं बुद्धिस्ट में जो थोड़े बहुत अलग हैं धर्म से हिंदू में, दोनों में काफी एका भी है लेकिन कुछ फर्क भी। Compare and contrast the DHARMA in Hinduism with Dhamma in Buddhism, ये मैंने आपको बहुत डिटेल में बताया है। जैसा मैंने बताया बहुत ज्यादा एका भी है, मतलब कि कंपेयर भी कर सकते हैं, एक जैसा है और कंट्रास्ट भी है। Ancient Indian polity was an interplay of Dharma and Danda discuss.
ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, इसमें सिंपल बात यह आती है कि धर्म एंड डंडा कैसे दोनों मिलके ही राजकाज है और कुछ नहीं है। मतलब पॉलिटी क्या है, उस समय में क्या थी पॉलिटी हमारे, कि एक धर्म है जो राज्य को भी उस धर्म का पालन करना है, राजधर्म, और जो समाज है उसमें भी धर्म जो है सार्वभौम है, उसको पालन करना है हर व्यक्ति को, और सामाजिक व्यवस्था भी धर्म के आधार होगी, वर्ण व्यवस्था होगी, वो सारे जो धर्म के अनुसार होंगे जितने रिलेशन, जितने भी सोशल अरेंजमेंट है। और जो राजा है वो उसको दंड का अधिकार इसलिए दिया गया है कि वो अपने भी धर्म का पालन करे, राजधर्म, और लोगों को भी जो है और सामाजिक व्यवस्था में भी धर्म का पालन सुनिश्चित करवाए। तो इसलिए धर्म और दंड का इंटरप्ले जो है पॉलिटी बन जाती है। पॉलिटी को यदि दो वर्ड में देखें, दो प्लेकार्ड दर्शाएं, तो एक धर्म है एक दंड है इंडियन पॉलिटी का एंशिएंट पॉलिटिकल टाइम में। Discuss the different meaning and ideas conveyed by Danda in ancient political thought. तो ये तो बिल्कुल एकदम run of the mill simple question है, ये दो क्वेश्चन है। तो ये तीनों धर्मा, DHAMMA और डंडा का जो डिफरेंट मीनिंग आइडियाज है एंशिएंट पॉलिटिकल थॉट में उसको एक्सप्लेन करना। Danda is the soul of dharma. अब यहाँ पे मैंने क्वेश्चन बनाया है धर्म और दंड के रिलेशन के बेसिस पे। दंड जो है आत्मा है धर्मा का। Discuss the inter relationship between dharma and danda in light of this statement. ये मैंने लास्ट स्लाइड में आपको बताया भी, और पूरे ये भी क्वेश्चन दोनों एक ही है कि धर्म और डंडा इंटरप्ले है, ये और ये क्वेश्चन लगभग एक है। इन सब क्वेश्चन का आंसर, फुल आंसर जो है मैं EXAM GUIDE में लिखूंगा, वो भी आप देख सकते हैं। सो, ये रेफरेंसेज है डियर स्टूडेंट, मैंने काफी काफी इस पे रिसर्च किया है, लेकिन कुछ जो मैंने देखा है मुझे अच्छा लगा, इसमें से कुछ तो रीडिंग लिस्ट से भी है, तो आपको इसको पढ़ना चाहिए और भी आप पढ़ सकते हैं। Thanks for watching. यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। मुझे बहुत खुशी है कि अब अधिक से अधिक जो फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट इन वीडियोस को देखने लगे हैं। मुझे ये भी पता है कि अभी भी मेरे कई स्टूडेंट जो पीजी एंट्रेंस टेस्ट और यूजीसी नेट दे रहे हैं या असिस्टेंट प्रोफेसरशिप सेट या इवन सिविल सर्विसेज, वो भी देखते हैं और उनको जरूर देखना चाहिए क्योंकि ये वीडियो उनको बहुत हेल्प करेगा। लेकिन प्राइमरली यदि आप मेरे वो स्टूडेंट हैं तो आप अपने छोटे भाई, भाइयों बहनों, अपने दोस्तों के छोटे भाइयों बहनों, अपने जूनियर्स को प्लीज कम्युनिकेट करें कि इस सीरीज का फायदा उठाएं, अधिक से अधिक देखें। यदि आप गाइड डाउनलोड करना चाहते हैं, इस पेपर का भी गाइड कुछ एक महीने में आ जाएगा, लेकिन और सारे गाइड यहाँ पे अवेलेबल हैं ओल्ड सिलेबस के अनुसार, जो अभी भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जो अभी पढ़ रहे हैं। इस तरीके से आप मुझसे जो है जुड़ सकते हैं और सवाल पूछ सकते हैं, मैं भरसक कोशिश करता हूं जवाब देने का। Thanks for watching. एक बार फिर से मिलेंगे बहुत जल्द नीति और न्याय लेके, may be this weekend. Bye.